हेलो गाइस, दोस्तों आज हमारे पास है वन बाई वैकम की तरफ से आने वाला एक Writing Pen Tablet जो कि बहुत यूज़फुल होगा एजुकेशनल यूट्यूब चैनल्स के लिए जो ऑनलाइन पढ़ाते हैं या फिर ट्रेनिंग लेते हैं किसी भी इंस्टीट्यूशन में, या फिर आप अगर एक आर्टिस्ट हैं, कुछ भी ड्राइंग, पेंटिंग या आर्ट वर्क करते हैं तो ये one of the best device इन सभी चीज़ों के लिए, खास करके EducationalChannel जो कि हैं उनको टारगेट करके मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ कि क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि पीडीएफ पे लिखना, कुछ भी अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है उसको बताना, पढ़ाना, या फिर जो एक सिंपल कोई फोटो है उसके ऊपर लिख लिख के समझा रहे हैं, कोई भी चीज़ एक्सप्लेन कर रहे हैं जैसे ब्लैक बोर्ड पे करते हैं, तो ये आपके सेंसिटिविटी और बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ काम करता है। पूरा डेमो देखिएगा वीडियो में, हम आपको बताएंगे। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं इसे, और ये आपके पास विंडोज़ अगर आपका कंप्यूटर है उस पर भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर मैक है उस पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि आप चाहें तो अगर एंड्रॉयड फ़ोन का भी इस्तेमाल करके पढ़ाते हैं तो उस पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ड्राइवर उसका अवेलेबल नहीं है। ड्राइवर अभी केवल विंडोज़ और मैक के लिए अवेलेबल है। अगर एंड्रॉयड पे यूज़ करना चाहते हो तो एक अटैचमेंट यूज़ करना पड़ेगा छोटा सा, जो कि USB to micro USB या फिर टाइप सी वाला आता है, उसका इस्तेमाल करके आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ड्राइवर अवेलेबल नहीं है, इसलिए स्मार्टफोन पे थोड़ा सा सेंसिटिविटी जो है गड़बड़ हो जा रहा है, इसमें मैंने टेस्ट किया। और चलिए इसका फुल रिव्यू बताते हैं। और एक चीज़ आपको कहूँगा कि आप जब परचेज करने जाएंगे तो इसका दो वेरिएंट है, एक छोटा वाला वेरिएंट है 5-6 इंच का है, और ये जो है 8.5 इंचेस का है। तो 8.5 इंचेस वाला ही लीजिएगा, इसकी कीमत थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूर है, बट ये आपके लिए वर्थ करेगा। वो बहुत छोटा और आपके लिए दिक्कत की बात हो जाएगी, डेफिनेटली वो दिक्कत होगा, क्योंकि इसमें भी अगर बात किया जाए तो खुल के आप बहुत ज़्यादा नहीं लिख सकते हैं, थोड़ा सा बाउंड्री में आपको रहना पड़ेगा। बट वो जो है ना, वो तो छोटा वाला जो है 6 इंच वाला, उसमें बहुत दिक्कत हो जाएगा आपको। तो यही परचेज कीजिएगा, मैंने सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। चलिए वॉच करते हैं इस वीडियो को।
तो ये रहा वन बाई वैकम का बॉक्स पैक, और बॉक्स में बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ मेंशन नहीं है, बस रेड एंड ब्लैक लिखा हुआ है और बाकी चीज़ें चाइनीज़ में मेंशन है। और उसके अंदर ये रहा दूसरा एक छोटा सा बॉक्स, और इसमें भी कुछ चीज़ें मेंशन नहीं हैं। चलिए खोलते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं क्या क्या बॉक्स कंटेंट है पहले। तो सबसे पहले ऊपर की तरफ दिया हुआ है कुछ चीज़ें जो कि बता रहा है कि इसको यूज़ करने के लिए आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा लगाने के बाद। और ये रहा आपका राइटिंग पैड, और जिससे आप राइट करेंगे। काफ़ी बिल्ड बहुत बढ़िया बनाया गया है, यहाँ पे कुछ चीज़ें मेंशन हैं। और ये है आपका यूज़ करने के लिए केबल, जिसको आपको अटैच करना होगा आपके मैक में या फिर विंडोज़ वाले कंप्यूटर में। ये रहा पेन टैबलेट और पेन, जिसका इस्तेमाल करके आप इस लिखेंगे। राइट और लेफ़्ट में आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं कौन सी चीज़ें आप करना चाहते हैं। स्क्रॉल करना चाहते हैं स्क्रॉल होगा, क्लिक करना चाहते हैं क्लिक। ये कुछ निब्स है जो कि आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से अगर ख़राब हो जाते हैं तो, और यूज़ कर सकते हैं। अब ये है आपका यूज़र गाइड, यूज़र मैनुअल, जिसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जिसको आपको बिल्कुल देखने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ कैसे करना है, हर चीज़ पूरा डिटेल है ये।
ये चार जो है रखने के लिए रबराइज पैड्स हैं जिस पे आप रख सकते हैं ताकि इधर उधर ना हो पेंटिंग के दौरान या फिर कुछ भी लिख रहे हैं तो स्टिक हो जाए। और यहाँ पे आपके टैबलेट में जो पेन दिया गया है उसको अटैच करने के लिए एक होल्डर है जो कि ये कभी भूल ना जाए, इसलिए ये अच्छी चीज़ें की गई है। अब आइए देखते हैं। अब साइज़ की अगर बात करेंगे तो ये देखिए काफ़ी सफिशिएंट साइज़ है, दो साइजेज़ में आता है। ये जो है सबसे बड़ा साइज़ है और 13 इंच के आसपास के साइज़ है। ए फोर साइज़ पेपर होता है ना, उसके पर आ जा रहा है, लगभग थोड़ा सा छोटा है। तो यही लीजिएगा, यहाँ पे आपको कनेक्ट करना है जो केबल आया है और फिर किसी भी यूएसबी में लगा देना है। और सबसे पहले आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना होगा, इस पर जो लिखा हुआ है यूआरएल पे जाइए और यहाँ से विंडोज़ या मैक के लिए आप ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं। ये देखिए कनेक्ट कर दिया हमने। अब यहाँ पे हमारे पास विंडोज़ है तो पीसी विंडोज़ का करेंगे इंस्टॉल ड्राइवर, और ड्राइवर इंस्टॉल करने के बाद आप स्मूथली वर्क कर सकते हैं। ये देखिए आप लिख रहा है कि ड्राइवर इंस्टॉल हो गया, डिटेक्ट कर लिया, बैकअप भी ले सकते हैं, कुछ अपडेट है तो अपडेट कर लीजिए। अब यहाँ पे आप सेटिंग कर लीजिए, बहुत सारे चीज़ें को सेटिंग करना होता है। यहाँ पे मैपिंग है कि किस डायरेक्शन में आपने रखा है टैबलेट को, ये बहुत ज़रूरी है करना, नहीं तो उस हिसाब से उल्टा पुल्टा हो जाता है। लैंडस्केप है, पैट्रॉयट है, ये जो खोसने वाला है उसको देखिए, डायरेक्शन देखिए उसका, उससे आपको पता चल जाएगा कि कैसा है। इस साइड अगर रखा है तो इस साइड होना चाहिए वो, ये सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पे, सबसे बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आपको गड़बड़ हो जाएगा। तो हमारे केस में हम जो है इस साइड रखे हैं ये खोसने वाला पेन वाला, तो इस हिसाब से हम ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए समझ गए ना, उस, उस साइड मेरा खोसने वाला पेन खोसा हुआ है। तो अब, अब यहाँ पे कुछ और कस्टमाइजेशंस हैं कि फाइनल यहाँ पे आपको आ, कितना सॉफ्टनेस चाहिए वो चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं कस्टमाइज़। इसके बाद कितना आपको सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी चाहिए वो कर सकते हैं। राइट क्लिक करने पे बटन को कौन सा एक्शन हो वो सेलेक्ट कर लीजिए इसमें से। लेफ्ट क्लिक करने से ये वाला ये वाला बटन क्लिक करने से कौन सा आप करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे क्लिक और राइट क्लिक कर लेता हूँ, जो कि जनरली माउस में होता है वो इसी से कर लेंगे आदमी। और यहाँ पे आप चाहते हैं कि जो आपका माउस का काम करता है वो टच करने से काम करे या ऊपर से होवर करने से ही काम कर जाए। हम आप पेंट, अडोब फोटोशॉप या फिर एम एस वर्ड या फिर माइक्रोसॉफ्ट का किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट पे, किसी भी पीडीएफ एडिटर पे, कोई भी चीज़ पे काम करता है, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। सबसे पहले यहाँ पे बहुत सारे आपको पेंसिल्स, पेन्स, उसका साइज सेलेक्ट कर लीजिए, कितना मोटा लिखना चाहते हैं, कलर सेलेक्ट कर लीजिए, कस्टमाइज़ कर लीजिए पूरी तरीके से, और उसके बाद लिखने के लिए आपका तैयार हो जाता है। ये देखिए सबसे बड़ी बात कि आपका हाथ सटा रहेगा, आपको हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं है, तो केवल पेन से सेंसिटिवनेस जो है और लिखता है, आपका हाथ सटा रहेगा पूरी तरह से, कोई दिक्कत नहीं है, आपको हाथ उठाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और ये उस हिसाब से लिखता है कि आपके हाथ की कोई भी दिक्कत, कुछ सटे हुए कुछ भाग को कोई असर नहीं पड़ता। यहाँ पे देखिए मैंने लिख दिया है कि कुछ भी चीज़ें लिखा है, काफ़ी क्लियरिटी से लिख रहा है, बढ़िया से लिख रहा है। मेरा हैंड राइटिंग थोड़ा गंदा है इसलिए ऐसा लिख रहा है। अब मैं इसे मैं मिटा भी सकता हूँ उसी से इरेज ऑप्शन सेलेक्ट करके। अब आप पेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए पेंट, और पेंट ब्रश सेलेक्ट कर लीजिए मोटा वाला मार्कर, और यहाँ से ड्राइंग वगैरह जो आर्ट वर्क करना चाहते हैं उससे पेंटिंग भी कर सकते हैं इससे।
तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं एक्चुअली। अगर आप पढ़ाते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करना चाहते हैं, पीडीएफ में आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है, आप मल्टीपल वाला क्वेश्चन को क्विज करा रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं ऑनलाइन या फिर लाइव जो भी, तो इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि अडोब अडोब फोटोशॉप और सॉरी अडोब का आप अडोब रीडर या फिर ये मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये पीडीएफ एलिमेंट है। तो इस तरीके से आप करके आप कनेक्ट कर सकते हैं दोस्तों।
तो गाइस कैसा लगा आपको ये वन बाई वैकम की तरफ से आने वाला पेन टैबलेट? I hope कि आपको अच्छा लगा होगा और अपने यूट्यूब चैनल को अगर आप प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं तो ये अपने घर अपने स्टूडियो में लाइए और एक नई शुरुआत कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप इसे परचेस कर सकते हैं। Thanks for watching guys, bye bye.